Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो यार मैं हूं Shashwat तिवारी और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं check if two string arrays are equivalent. तो ये LeetCode की एक प्रॉब्लम है। ऑल्सो यार जो लोग इस चैनल पे नए आए हो उनको मैं बता दूं कि आपको ऊपर एक आई बटन दिख रहा होगा, आप जाके वहां पे पूरी प्रॉब्लम सॉल्विंग की सीरीज चेकआउट कर सकते हो। ऑल्सो यार अगर आपका वन टू वन कोई डाउट है तो आप मेरे Instagram Handle पे जाके टेक्स्ट कर सकते हो। तो बाकी इंपॉर्टेंट लिंक्स यार आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो बिना कोई टाइम वेस्ट के मैं इस क्वेश्चन को स्टार्ट करता हूँ। ओके, तो Problem Statement हमसे कह रही है कि given two string arrays word one and word two return true if the two arrays represent the same string, ठीक है, represent the same string and false otherwise, ठीक है। A string is represented by an array if the array element con-, uh, concatenated in order forms the string, ठीक है। Concatenation मतलब क्या होता है, जोड़ते रहना एक के बाद एक, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये ए बी है एंड ये सी है, तो अगर मैं इसे कॉन्कैटिनेट करूं जैसे कि यहाँ पे लिखा है तो ये A B plus C like A B C बन जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को हम कहते हैं कॉन्कैटिनेशन, या हम इसे और, अ, दूसरे वर्ड में कह सकते हैं कि हम एक स्ट्रिंग में दूसरी स्ट्रिंग को क्या करते जा रहे हैं, बार बार अपेंड करते जा रहे हैं, ठीक है। तो मुझे बताना है कि ये दोनों आइडेंटिकल स्ट्रिंग्स बना रहे हैं इन दी एंड या नहीं, ठीक है। तो A B and C concatenate होकर आपका क्या बन जाएगा, A B C and A plus B C, ये भी आपका आखिरी में क्या बनने वाला है, ए बी सी, ठीक है। तो क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, इसे ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यार, हम अपना दो स्ट्रिंग्स अलग से बना लेते हैं जिसमें हम क्या करेंगे, फाइनली रिजल्ट होल्ड करेंगे। तो पहले मुझे इस एरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, एरे के सारे एलिमेंट को एक एक करके ट्रैवर्स करूँगा एंड उन्हें क्या करते जाऊँगा, अपेंड करता जाऊँगा। तो मैं पहले क्या बना लेता हूँ, मैं एक बना लेता हूँ अपना स्ट्रिंग बिल्डर का ऑब्जेक्ट, ठीक है। स्ट्रिंग बिल्डर मैं इसे कह लेता हूँ, ले लेता word1 हो गया is equal to new string builder, ये आपका, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना, इसी को कॉपी कर लेते हैं। ये मेरा word1 हो गया, ये मेरा क्या हो गया, word2 हो गया, सॉरी डब्ल्यू टू हो गया। अब मुझे इसे कॉन्कैटिनेट करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अपने दोनों एरे को ट्रैवर्स करूँगा। तो यार हम यहाँ पे फॉर ईच लूप भी लगा सकते हैं, नॉर्मल लूप भी लगा सकते हैं। तो मैं फॉर ईच लूप लगा रहा हूँ, ठीक है। String S one colon word one, अगर आपको सिंटैक्स नहीं पता है तो इस तरह करते हैं। तो एस वन, सॉरी, हमें डब्ल्यू वन में क्या अपेंड करना है, डब्ल्यू वन में अपेंड करते चलना है एस वन को, ठीक है। अब मेरा एस वन क्या है एक्चुअली, एस वन इसे पॉइंट कर रहा है, ठीक है। जैसे ये एस वन इसे पॉइंट करेगा, अगली बार इसे पॉइंट करेगा, तो फॉर ईच लूप इस तरह से वर्क करता है, ठीक है। तो सिमिलरली अब मैंने जो अपना डब्लू वन था उसे ए बी सी में कन्वर्ट कर लिया है, ठीक है। अब मुझे सेकेंड वाली string चाहिए, तो मैं ऐसे ही क्या करूँगा, एस टू एक बना लेता हूँ, ठीक है। मैंने कहा एस टू ये चलेगी हमारे word2 पे, इधर word2 पे अपेंड करना है, क्या अपेंड करना है, एस टू, ठीक है। तो अब मेरे पास S one and S two दो चीज़ें आ गई। बट एक चीज़ यहाँ ध्यान रखना, आप डॉट इक्वल्स एक मेथड होता है, उससे आप दो string कंपेयर कर सकते हो, बट वर्ड्स मेरे ध्यान रखो, दो string कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। वो string बिल्डर को हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले string में। मैं कहता हूँ W one dot two string function, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट क्लास का एक फंक्शन होता है एंड ये यहाँ पे यूज़ हो सकता है। डॉट इक्वल्स मेथड अब यहाँ पे लगा लो एंड यहाँ पे आपका आ जाएगा W two dot two string, ठीक है। तो अब आपने W one dot W two कर लिया। अब मैं कहता हूँ भाई इसी को क्या कर दो, रिटर्न कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या, अगर मेरा डब्लू वन जो कि ए बी सी मैंने बनाया है, ये डॉट इक्वल्स मेथड है, ठीक है, अगर ये इक्वल है किसके, डब्लू टू के डॉट Two String के, तो क्या रिटर्न करेगा, ट्रू। अगर इक्वल नहीं है तो क्या रिटर्न करेगा, फॉल्स। एंड यही आई थिंक मेरा क्वेश्चन भी था, ठीक है। तो मैं इसे रन करा के देख लेता हूँ, आई होप ये चल जाना चाहिए, कुछ प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो सबमिट करके देख लेते हैं इसे, ठीक है यार। तो ये थी आज की वीडियो, एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ऑल्सो यार जो लोग इस चैनल पे नए हो आप पूरी प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हो। तो यार आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर कभी, तब तक के लिए बाय बाय।